हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि अगर आपको भी गूगल पे में प्रॉब्लम आ रही है, आपको आ जाता है could not send SMS और आपका बैंक अकाउंट गूगल पे में ऐड नहीं हो रहा या एक्टिवेट नहीं हो रहा, तो आप अपनी इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व कर सकते हैं, यही सब कुछ इस वीडियो में आपको बताऊंगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। और ये देखिए, यहाँ पर मैं गूगल पे में मेरा बैंक अकाउंट इनएक्टिवेट है। यहाँ पर मैं अपने बैंक अकाउंट को एक्टिवेट कर रहा हूँ तो वो यहाँ पर एक्टिवेट नहीं होगा। ये देखिए, ये मेरे को यहाँ पर एरर आ जाएगा could not send SMS का। ये मैं आपको दिखा भी देता हूँ यहाँ पर। और ये देखिए, ये हमको एरर आ गया है। और could not register का भी यहाँ पर एरर हमको आ जाता है। और आप अपनी इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व कर सकते हैं, यही मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। ये देखिए, ये मैंने दूसरी बार किया था तो मेरे को could not register का मैसेज आ गया। ये देखिए यहाँ पर। और इस वीडियो में मैं आपको कुछ स्टेप्स बताऊंगा, वो स्टेप्स आप फॉलो कर लीजिए, आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। आपके मोबाइल में अननोन नंबर मैसेज की सेटिंग ब्लॉक नहीं होनी चाहिए। ये देखिए, जैसे ही हम गूगल पे में अपना बैंक अकाउंट ऐड करते हैं तो हमको अननोन नंबर की तरफ से एक मैसेज आता है और अगर वो फेल हो जाए तो भी ये हमको गूगल पे में प्रॉब्लम आ जाती है। ये देखिए, यहाँ पर ये फेल हो रहा है, ये हमारा मैसेज, इसलिए हमको प्रॉब्लम आ रही है क्योंकि गूगल पे की तरफ से एक मैसेज आता है और हमारे उसी मोबाइल नंबर से एक ऑटोमेटिकली मैसेज सेंड होता है, तभी जाके हमारा बैंक अकाउंट गूगल पे में ऐड होता है। इसलिए आपके मोबाइल में अननोन नंबर मैसेज की सेटिंग ब्लॉक नहीं होनी चाहिए, वो अलाउ ही होनी चाहिए। और अगर आपका मैसेज ये सक्सेसफुली सेंड भी हो रहा है तब भी आपको ये प्रॉब्लम आ रही है, तो आप क्या कीजिए, आप अपने मोबाइल में एक मैसेज ऐप को डाउनलोड कर लीजिए। कोई भी मैसेज ऐप को आप डाउनलोड कर सकते हैं। और आप चाहें तो ये भी कर सकते हैं, नहीं तो कोई और भी कर सकते हैं। और अभी आप वीडियो को पूरा ही देखिए। मैसेज ऐप को डाउनलोड करने के बाद भी आपको एक सेटिंग करनी होती है। और ये देखिए, मेरा मैसेज ऐप डाउनलोड हो गया है, मैं इसको ओपन करता हूँ। और जो भी परमिशन है वो परमिशन अलाउ कर दीजिए। और इस जो भी मैसेज आपने ऐप आपने डाउनलोड किया है उसको चूज़ करके यहाँ पर नीचे सेट एज डिफ़ॉल्ट कर दीजिए, सेट एज डिफ़ॉल्ट। और ये सभी मैसेज आपके इसी ऐप में आ जाएंगे। ये देखिए, सभी मैसेज आपके इसी ऐप में आ गए। इसके बाद भी आप ट्राई कर सकते हैं, आपका गूगल पे में बैंक अकाउंट ऐड हो जाएगा। और अगर फिर भी नहीं हो रहा तो मैं आपको एक सेटिंग और भी बताऊंगा कि क्या करना है।
और किसी किसी मोबाइल में ये सिक्योरिटी नाम का ऐप होता है, ये देखिए ये सेटिंग भी होती है, ये सेटिंग भी आप देख लीजिए। ये सिक्योरिटी पर आप क्लिक कीजिए और यहाँ पर आपको एग्री और डिसएग्री दो ऑप्शन आएंगे। आप एग्री पर क्लिक कर देना, उसके बाद आप करके देखना आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। नहीं तो आपको ये ऊपर एक सेटिंग का आइकॉन मिलेगा, ये देखिए ये सेटिंग के आइकॉन पर आप क्लिक कर दीजिए। ये ऊपर है एक, ये मैं दिखा भी देता हूँ आपको। ये देखिए सेटिंग के आइकॉन पर आप क्लिक कर दीजिए और जैसे ही आप पेज को थोड़ा सा ऊपर की ओर करेंगे आपको यहाँ पर ऑप्शन मिल जाएगा विड्रॉल ऑफ कॉन्सेंट। ये ऑप्शन भी आपके मोबाइल में ऑन होना चाहिए और अगर आपके मोबाइल में ये ऑप्शन पहले से ही ऑन है तो इसको ऑफ करके फिर दोबारा से ऑन कर दीजिए। उसके बाद आप करके देखिए आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। और, और आप अपने मोबाइल में चेक कीजिए, आपने मैसेज की जो सेटिंग है आपने अपने बैंक का रजिस्टर मोबाइल नंबर से ही लगा रखी हो कि आपका मैसेज आप, जो आपके बैंक रजिस्टर मोबाइल नंबर से ही सेंड हो, ये सेटिंग भी आप ज़रूर देख लेना। और आपके बैंक रजिस्टर मोबाइल नंबर वाले सिम में रिचार्ज भी होना चाहिए, ये सिम एक्टिवेट होना चाहिए और इस सिम में बैलेंस भी माइनस में नहीं होना चाहिए, क्योंकि बैलेंस अगर माइनस में होगा तब भी आपका मैसेज सेंड नहीं होता और आपको गूगल पे में प्रॉब्लम आ जाएगी। और सबसे बड़ी प्रॉब्लम मैंने देखी है, अगर आपके मोबाइल में एक मैसेज सेंटर नंबर होता है, अगर वो सही से अपडेट नहीं होगा तब भी आपको गूगल पे में प्रॉब्लम आएगी और आपको मैसेज सेंड करने में भी प्रॉब्लम आएगी। इसलिए आप अपने मोबाइल में चेक कर लीजिए एसएमएस सेंटर नंबर को भी, क्या ये सही से अपडेट है। और इसके लिए मैंने एक अलग से वीडियो भी बना रखा है, उस वीडियो का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। वो वीडियो देखकर आप अपने मोबाइल में SMS सेंटर नंबर को चेक कर लीजिए, अगर वो गलत है तो उसको सही से अपडेट कर लीजिए। उसके बाद आप करके देखिए आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। और ये सारी सेटिंग करने के बाद भी अगर आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रही तो आप गूगल पे को एक बार डिलीट कर दीजिए और फिर दोबारा से इंस्टॉल करके करिए, आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। इस तरह से आप अपनी प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए।